नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 के बारे में कि आज यानी कि 2 अगस्त तक जो भारत के खिलाड़ी हैं उन्होंने कितने मेडल जीते हैं। तो भारत ने जो है आज तक कुल मिलाकर के 9 मेडल जीत लिए हैं। किस खिलाड़ी ने कौन सा मेडल जीता तो सभी के बारे में जो है जानते हैं एक एक करके। तो सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे sanket Mahadev sargar। दोस्तों इन्होंने जो है सिल्वर मेडल जीता। कौन सी स्पर्धा में इन्होंने सिल्वर मेडल जीता तो ध्यान रखेंगे आप, पुरुषों की जो 55 किलोग्राम भार वर्ग की प्रतियोगिता हुई थी तो उसमें इन्होंने जो है सिल्वर मेडल जीता। ठीक है, वेट लिफ्टिंग की प्रतियोगिता हुई थी और इसमें इन्होंने जो है कितना वजन उठाया था तो स्नैच में 113 किलोग्राम और क्लीन एंड जर्क में 135 किलोग्राम और कुल मिलाकर के इन्होंने जो है 248 किलोग्राम वजन उठाया और जो सिल्वर मेडल है वो अपने नाम पर किया। ठीक, तो ध्यान रखेंगे sanket Mahadev sargar और दोस्तों इन्होंने भारत को पहला मेडल दिलाया था। ठीक, तो ये बात देखें ध्यान रखेंगे और यहाँ पर आप इनकी इमेज देख सकते हैं। अगला देखते हैं तो अगले हैं gururaj pujari। तो जो gururaj pujari हैं इन्होंने जो है भारत को दूसरा मेडल दिलाया था और इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल दिलाया था, यानी कि कांस्य पदक दिलाया था। अब इन्होंने जो है कौन सी स्पर्धा में, तो ध्यान रखेंगे आप, पुरुषों के 61 किलोग्राम भार वर्ग की प्रतियोगिता में इन्होंने ये ब्रॉन्ज मेडल जीता और कितना वजन उठाया था तो दो सौ उनहत्तर किलोग्राम का वजन इन्होंने उठाया था। यहाँ पर आप इनकी इमेज भी देख सकते हैं, ये हैं gururaj pujari जिन्होंने वेट लिफ्टिंग की प्रतियोगिता में ब्रॉन्ज मेडल जीता। अगला देखते हैं, अगला है नाम mirabai chanu। दोस्तों इन्होंने जो है गोल्ड मेडल जीता और जो कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 आयोजित हो रहे हैं उसमें भारत के लिए इन्होंने पहला गोल्ड जीता था। ठीक है, इन्होंने कौन सी स्पर्धा में जीता तो उनचास किलोग्राम भार वर्ग की कैटेगरी में महिलाओं की थी ये, तो उसमें इन्होंने जो है 201 किलोग्राम वजन उठाया कुल मिलाकर के और जो गोल्ड मेडल है वो अपने नाम पर किया। स्नैच में इन्होंने 88 किलोग्राम जो वजन है वो उठाया और क्लीन एंड जर्क में 113 किलोग्राम वजन उठाया। दरअसल दोस्तों यहाँ पर जो दिया गया है कि स्नैच और क्लीन एंड जर्क, ये होता क्या है तो जो वेट लिफ्टिंग की प्रतियोगिता होती है उसमें ये दो मॉड्यूल होती हैं, स्नैच और एक होती है क्लीन एंड जर्क। ठीक है, इसमें अंतर क्या होता है कि एक प्रतियोगिता है तो उसमें क्या है, जो स्नैच है उसमें वजन को सीधा ऊपर की ओर उठाया जाता है और जो क्लीन एंड जर्क है उसमें क्या है, उसमें वजन को सीधा पहले कंधे पर लाया जाएगा और उसके बाद उसे जो है ऊपर उठाया जाता है। ठीक, तो ये इसमें अंतर होता है। तो यहाँ पर ध्यान रखेंगे कि सबसे पहला जो गोल्ड दिलाया भारत को वो किसने दिलाया, कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में, तो नाम ध्यान रखेंगे mirabai chanu का। और दोस्तों भार वर्ग भी इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि अभी एक एग्जाम हुआ था आपका आरआरबी एनटीपीसी का, तो उसमें क्वेश्चन पूछा गया था कि टोक्यो ओलंपिक में किसने उनचास किलोग्राम भार वर्ग में सिल्वर मेडल जीता था। ठीक है, तो mirabai chanu जो है उसका आंसर था, तो इसलिए ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। यहाँ पर आप इनकी इमेज देख सकते हैं, ये है mirabai chanu जिन्होंने भारत को गोल्ड दिलाया।
अगला नाम देखते हैं, अगली हैं Bindiya Rani Devi. इन्होंने सिल्वर मेडल जीता। महिलाओं की 55 किलोग्राम भार वर्ग की प्रतियोगिता हुई, इसमें इन्होंने सिल्वर मेडल जीता। और इन्होंने कितना वजन उठाया तो स्नैच में छियासी किलोग्राम, क्लीन एंड जर्क में 116 किलोग्राम और कुल मिलाकर के इन्होंने जो है 202 किलोग्राम वजन उठाया और जो सिल्वर मेडल है वो इंडिया के लिए जीता। ठीक है, तो यहाँ पर इनकी इमेज भी देख सकते हैं, यह है Bindiya Rani Devi जिन्होंने कौन सा मेडल जीता तो सिल्वर मेडल जीता। आगे देखते हैं, अगले हैं jeremi lalrinunga. इन्होंने कौन सा मेडल जीता तो इन्होंने जो है भारत के लिए दूसरा गोल्ड मेडल जीता। और इन्होंने कौन सी स्पर्धा में, तो ध्यान रखेंगे जो अभी तक आपको चार नाम बताए वो सारे के सारे वेट लिफ्टिंग की प्रतियोगिताएं थी। और जो jeremi lalrinunga है इन्होंने भी कौन सी प्रतियोगिता में, तो ध्यान रखेंगे वेट लिफ्टिंग की प्रतियोगिता में दूसरा गोल्ड भारत को दिलाया इन्होंने। और किस कैटेगरी में, तो सड़सठ किलोग्राम भार वर्ग की कैटेगरी में इन्होंने जो है ये गोल्ड मेडल जीता है। और इन्होंने 300 किलोग्राम वजन जो है उठा करके जो गोल्ड मेडल है वो इंडिया को दिलाया। यहाँ पर आप इनकी इमेज देख सकते हैं, ये हैं jeremi lalrinunga जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता और भारत के लिए ये दूसरा गोल्ड मेडल था। आगे देखते हैं, अगला नाम है Anchita shivli का। इन्होंने जो है गोल्ड मेडल जीता। Anchita shivli, इन्होंने भी गोल्ड मेडल जीता है। और किस कैटेगरी में, तो ध्यान रखेंगे पुरुषों के तिहत्तर किलोग्राम भार वर्ग की कैटेगरी में इन्होंने जो है गोल्ड मेडल जीता। इन्होंने वजन कितना उठाया तो स्नैच में इन्होंने 143 किलोग्राम और क्लीन एंड जर्क में इन्होंने 170 किलोग्राम का वजन उठाया और कुल मिलाकर के 313 किलो का वजन इन्होंने उठाया और भारत के लिए जो है तीसरा गोल्ड मेडल जीता। यहाँ पर इनकी इमेज देख सकते हैं, ये है Anchita shivli जो कि गोल्ड मेडल जीते हैं कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में और ये भारत का तीसरा गोल्ड था। आगे देखते हैं, अगला नाम है Sushila Devi का। दोस्तों इन्होंने सिल्वर मेडल जीता। जो Sushila Devi हैं इन्होंने किस स्पर्धा में जो है सिल्वर मेडल जीता है, तो ध्यान रखेंगे ये जो इनकी स्पर्धा थी, जो इनकी प्रतियोगिता थी वो जूडो की थी। ठीक है, यहाँ से ध्यान रखेंगे अभी तक जो नाम थे वो वेट लिफ्टिंग से संबंधित है, लेकिन इन्होंने कौन सी प्रतियोगिता में, तो जूडो के 48 किलोग्राम भार वर्ग में इन्होंने सिल्वर मेडल जीता। और जो Sushila Devi हैं इन्होंने किसका मुकाबला किया था, तो अफ्रीका की जो मिचेला वाइट बॉय हैं इनका इन्होंने सामना किया था। तो यहाँ से आप ध्यान रखेंगे कि जो Sushila Devi हैं इन्होंने जूडो के 48 किलोग्राम भार वर्ग में सिल्वर मेडल जीता है और यहाँ पर इनकी आप इमेज देख सकते हैं। अगला मेडल किसने जीता, तो अगला नाम है Vijay Kumar Yadav का। इन्होंने भारत के लिए ब्रॉन्ज मेडल जीता। ठीक है, ध्यान रखेंगे ब्रॉन्ज मेडल इन्होंने किस स्पर्धा में, तो ध्यान रखेंगे आप जो Vijay Kumar Yadav हैं इन्होंने जूडो की स्पर्धा में भारत को ब्रॉन्ज मेडल दिलवाया। कौन सी इनकी कैटेगरी थी, तो ध्यान रखेंगे पुरुषों की 60 किलोग्राम भार वर्ग की ये कैटेगरी थी जिसमें इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल दिलाया इंडिया को और इन्होंने इंडिया के लिए ये आठवां मेडल जीता। यहाँ पर इनकी इमेज देख सकते हैं, यह Vijay Kumar Yadav जिन्होंने कांस्य पदक जीता है जूडो की स्पर्धा में। अगला है Harjinder Kaur.
जो Harjinder Kaur हैं इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता इंडिया के लिए, और किस स्पर्धा में, तो ध्यान रखेंगे महिलाओं की 71 किलोग्राम भार वर्ग में इन्होंने जो है ये ब्रॉन्ज मेडल जीता। और इन्होंने कितना वजन उठाया, तो 212 किलोग्राम इन्होंने वजन उठाया। ठीक है, प्रतियोगिता ये कौन सी हो जाएगी, वेट लिफ्टिंग की। तो इन्होंने स्नैच में कितना वजन उठाया, तो 93 किलोग्राम, और क्लीन एंड जर्क में 119 किलोग्राम का इन्होंने भार उठाया। और इसी के साथ इन्होंने जो है इंडिया को नवा मेडल दिलाया है, कौन सा, ब्रॉन्ज मेडल। नाम ध्यान रखेंगे Harjinder Kaur, यहाँ पर इनकी इमेज देख सकते हैं। अब दोस्तों ओवरऑल अगर बात की जाए कि भारत ने जो कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 आयोजित किए जा रहे हैं उसमें अभी तक यानी कि 2 अगस्त तक भारत ने कितने मेडल जो है जीत लिए हैं, तो कुल मिलाकर के 9 मेडल जीते। ध्यान रखेंगे यहाँ से आप जो है कुल, कुल कितने जीते हैं, 9 मेडल जीते हैं। इसमें अगर बात की जाए गोल्ड की, तो गोल्ड जो मेडल है वो कितने जीते गए हैं, 3 मेडल जीते गए हैं। सिल्वर की अगर बात की जाए तो सिल्वर जो है कितने जीते गए हैं, 3 सिल्वर जीते गए हैं। और अगर ब्रॉन्ज की बात की जाए तो ब्रॉन्ज मेडल जो है कितने जीते गए हैं, 3 ब्रॉन्ज मेडल जीते गए हैं। ठीक है, और सभी के बारे में यहाँ पर हमने एक एक करके आपको बताया, तो सभी के नाम ध्यान रखेंगे, कौन सी स्पर्धा है और कितनी कैटेगरी में किसने कौन सा मेडल जीता, ये आप जो है अच्छे से याद रखेंगे। दोस्तों वीडियो कैसा लगा, अगर वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें, और अगर अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.